इक्वल टू वन ट्वेंटी, ठीक है। और इसमें अब हम वैल्यू रखते हैं, एक बार x की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू जीरो रखेंगे तो,
एक मिनट रुको भैया।
तो ये हो गया x इक्वल टू जीरो रखेंगे तो y की वैल्यू कितनी जाएगी? सिक्सटी, और y की वैल्यू जीरो रखेंगे तो x की वैल्यू आ जाएगी वन ट्वेंटी, ठीक है। फिर ऐसी नेक्स्ट वाली लाइन को लेंगे, इससे भी ये जो इनइक्वेशन है इक्वेशन में चेंज कर लेंगे तो x plus y equal to sixty हो जाएगा। और इसमें अगर x की वैल्यू जीरो लेते हैं तो y sixty और y को जीरो लेते हैं तो x की वैल्यू सिक्सटी, ठीक है। इस तरह से हम निकाल लेते हैं वैल्यू। अच्छा, अब जो तीसरी लाइन है ये इसको ट्रेस करना, ड्रॉ करना, ये थोड़ा सा मुश्किल काम है। x minus two y equal to zero अगर रख दिया हमने, इसको इक्वेशन ये रख ली, अब इसमें x की वैल्यू जीरो रखेंगे तो y की वैल्यू जीरो, और y की वैल्यू जीरो रखेंगे तो x की वैल्यू जीरो, जीरो जीरो आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है ये ओरिजिन से पास हो रही है लाइन, मूल बिंदु से होकर जा रही है, बस केवल इतना ही कह रही है ये और कुछ नहीं बता रही। अच्छा, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं अगर चाहें, टू वाई को इधर ले जाओ, हैं, अगर टू वाई को इधर लेके जाते हैं तो y इक्वल टू आ गया वन बाई टू एक्स आ गया। ये y equal to m x plus c, c की value zero, y equal to m x plus c से ये m है, प्रवणता है, ये स्लोप जिसे बोलते थे, स्लोप है ये। तो स्लोप जो है यहीं से हमें ये, क्योंकि ये वैसे नहीं खींच सकती लाइन, क्योंकि दोनों जीरो आ रहे हैं, अगर एक को जीरो लेंगे दूसरा साथ में जीरो आ रहा है, तो लाइन कैसे बनाइए। तो m इक्वल टू यहाँ पे वन बाई टू है ये वैल्यू। जब m equal to one by two है तो अब हम इसके लिए m क्या होता है, टेन थीटा, तो टेन थीटा की वैल्यू है ये वन बाई टू एक तरह से, टेन थीटा की वैल्यू वन बाई टू है, और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, तो ये फोर्टी फाइव से कुछ कम है एंगल। यहाँ से सिर्फ हम ये अनुमान लगा सकते हैं, यही गैस कर सकते हैं कि ये एंगल फोर्टी फाइव डिग्री से कम है, क्योंकि फोर्टी फाइव पे तो वन हो जाता है पूरा, थर्टी से कुछ ज़्यादा हो जाएगा। टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है ना। वन अपॉन रूट थ्री अगर देखना चाहें हम, वैल्यू निकालनी चाहें इसकी, तो रूट थ्री से मल्टीप्लाई करो, रेशनलाइज करते हैं इसे परिमेयकरण, तो ये थ्री हो गया, थ्री से इसे डिवाइड कर देंगे तो थ्री सिक्स या कुछ इस तरह से आएगा ये। रूट थ्री की value one point seven three two रखने पर, तो ये पॉइंट सिक्स से कुछ कम रहेगा, यानी कि तो पॉइंट सिक्स है थर्टी, तो इसका मतलब थर्टी से भी कम है, तो पॉइंट फाइव ही तो है, थर्टी डिग्री से भी कम है।
ठीक है, यहाँ से निकल रहा है कि ये थर्टी डिग्री से भी कम है एंगल टेन का, ये सिर्फ ये मालूम कर लिया है हमने। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं ट्रेस करने के लिए। अब इसमें जैसे दिखाई दे रहा है हमें पॉइंट जो है सिक्सटी वन ट्वेंटी तक जा रहे हैं। ठीक है, तो हम इसे ट्रेस करते हैं, लाइन बनाते हैं, और इसमें कितने कितने तक लें, बीस बीस ले लो चलो, है ना। तो भाई ये हो गया ट्वेंटी फोर्टी सिक्स है, एक सौ बीस तक जाना, एक सौ बीस भी आ रहा है क्या? हाँ, तो एक सौ बीस तो नहीं, भी ज़्यादा ही लेना पड़ेगा, फिर फोर्टी ले लो, ठीक है ना, फोर्टी एट्टी और वन ट्वेंटी ऐसे कर लेंगे, और इसमें बीच में सिक्सटी आ जाएगा, ऐसे ले लेंगे फिर ये, अगर ज़्यादा भी चाहो तो ये बीस हो गया, चालीस साठ अस्सी सौ एक सौ बीस, ठीक है, ये हो गया।
साठ ले लो अस्सी की जगह।
ऐसे फिर ऊपर की तरफ ले लेंगे हम, चालीस अस्सी एक सौ बीस, वैसे इधर ज़रूरत नहीं है हमें, फिर भी ये बीस हो गया, ये चालीस हो गया, ये साठ हो गया, ये अस्सी हो गया, ये सौ हो गया, ये एक सौ बीस हो गया। अब इसे लाइन को हम ये पॉइंट देखते हैं, देखो एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू सिक्सटी, तो वाई की वैल्यू सिक्सटी तो ये रही यहाँ पे, ठीक है, और एक्स की वैल्यू है वन ट्वेंटी, वो ये है, ठीक है, और इसको इसको मिला देंगे अब हम, और ये हमारी लाइन खिंच जाएगी। इस लाइन का नाम लिख लेंगे x plus two y equal to one twenty, ठीक है ना। हमें ये याद रहे इसलिए, क्योंकि दो तीन लाइन हो जाएंगी तो पता ही नहीं चलेगा कौन सी कौन सी लाइन है। फिर दूसरी लाइन पे आते हैं, ये है x plus y equal to sixty, और ये हमने ये पॉइंट लिख रखे हैं एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू सिक्सटी, यानी कि यही है पॉइंट तो दूसरी बार भी, और एक्स की वैल्यू सिक्सटी एक ये हो गया, ठीक है, इसको और इसको मिला देंगे हम, ये लाइन आ गई हमारी, हाँ x plus y equal to sixty, ये लाइन है x plus y equal to sixty. चलो तीसरी लाइन अब आ जाओ इस पर, ये हमें खींचनी है। यहाँ से अभी एंगल हमने मालूम कर लिया था कि थर्टी डिग्री से भी कम है, ठीक है, स्लोप जो प्रवणता निकाली थर्टी से कम है, ओरिजिन से होकर जा रही है लाइन, तो जब ओरिजिन से होकर जा रही है तो इसका मतलब ये यहाँ से होकर जा रही है लाइन, ओरिजिन तो यही तो है मूल बिंदु, और एंगल जो है ना थर्टी से भी कम है, ये एंगल थर्टी से भी कम है, तो इसने बता रखा है, यहाँ से निकाला था एम का मान, क्योंकि थर्टी डिग्री भी पॉइंट सिक्स आ रहा था, पॉइंट सिक्स से कुछ कम, तो ये पॉइंट फाइव है। अच्छा, अब ये लाइन होगी, इसके बाद हम निकालते थे इसमें रीजन, परमिसिबल रीजन, जो हमें निकालना है कि किस क्षेत्र को हम शेड करें, वो कैसे निकालते थे, उसके लिए क्या था, इसमें जीरो जीरो रखते हैं, जीरो यहाँ पर रखो, जीरो यहाँ पर रखो, तो zero less than one twenty, zero तो वन ट्वेंटी से कम ही होता है, तो ठीक है, ये वाली लाइन थी हमारी, इसका मतलब इसके अंदर का एरिया लेना है हमें, ठीक है, फिर दूसरी लाइन पर आ जाओ, x plus y greater than equal to sixty, इसमें जीरो रखेंगे, zero greater than sixty, zero sixty से बड़ा नहीं होता, तो ये गलत बात कहता है जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसका मतलब इस लाइन से बाहर का एरिया लेना है। ठीक है, इसके बाद तीसरी लाइन पर आ जाओ। तीसरी लाइन को कैसे देखोगे, जीरो जीरो रखने पर जीरो आ रहा है, इधर भी जीरो उधर भी जीरो, तो कैसे पता लगाओगे छोटे बड़े का, यहाँ आके समस्या बनती है। तो इस तरह क्वेश्चन में मैं बताता हूँ अब तुम्हें कैसे करोगे, ध्यान रखो ये हमेशा, ये बीएससी में भी आता है क्वेश्चन और बच्चों को नहीं पता होता। ये है x minus two y greater equal to zero, अगर इसको हम ट्रांसफर कर लें, ट्रांसफर कैसे करें, टू वाई को उधर लेके जाओ तो x greater than equal to two y, ये आ गया। इसमें जो बड़ा कह रहा है, एक्स बड़ा है ना, x is greater than two y, तो जिस तरफ को ये बड़ी संख्या कह रहा है इसका मतलब उधर की साइड का हमें शेड करना है। जैसे एक्स बड़ा कह रहा है तो एक्स की साइड यानी कि इधर इधर वाले को शेड करना है। अगर ये कहता वाई बड़ा है तो इधर वाले को शेड करते, ये होता है बस इसका तरीका। ठीक है, अच्छा अब देखो कॉमन रीजन देखना है, कॉमन। अब कॉमन देखो ये इसके अंदर का तो है ही नहीं, एरो ऊपर की तरफ इशारा कर रहा है, तो इसका मतलब ये वाला एरिया कह रहा है और इस वाले को भी कह रहा है, लेकिन इन दोनों में अगर हम देखें ये तीसरी लाइन भी है और तीसरी लाइन कह रही है, इशारा कर रही है कि एक्स की तरफ का रीजन करना है शेड हमें। ये जो लाइन है, ये लाइन है ना, ये ये कौन सी लाइन है, x minus two y greater than equal to zero. ये लाइन क्या कह रही है कि एक्स की साइड का रीजन हमें शेड करना है, तो इसका मतलब ये वाला नहीं होगा फिर, तो ये वाला कॉमन रीजन बैठता है इसका, इसको शेड करना है, ये मालूम करने का तरीका है इसका। ठीक है, ये हमने शेड कर दिया, ये हमारा रिक्वायर्ड रीजन है जो क्षेत्र है परमिसिबल। ठीक है, ये वाला रीजन आता है हमारा, और इसमें अब हम ये कॉर्नर पॉइंट है इसके, ये ठीक है, ये है, ये है, ये तो हमें पता ही है, ये तो हमारा कितना है सिक्सटी जीरो, ये वन ट्वेंटी जीरो है। ये दो पॉइंट निकाल लो, ये वाला और ये वाला पॉइंट। अब इन पॉइंट को कैसे निकालोगे ये बताओ भाई। दो लाइन है, दो लाइन, एक, एक लाइन तो ये है x plus y equal to sixty, एक लाइन तो ये है, मैं सोल्व करके दिखा देता हूँ इसे, है ना भाई, x plus y equal to sixty ये लाइन, और ये वाली लाइन कौन सी थी, x minus two y equal to zero. Solve करो, कैसे करोगे, इसमें से इसे माइनस कर लो, सीधे सीधे एक्स एक्स कैंसिल हो गया, y plus two y हो जाएगा, three y equal to sixty, y equal to twenty आ गया निकल के। ठीक है, y इक्वल टू ट्वेंटी रखोगे तो x इक्वल टू फोर्टी आ गया, ये लो। तो देखो देखो अगर तुम बिल्कुल सही सही खींच रहे हो, तुम्हारा स्केल बिल्कुल तुमने सही लिया है, ऑटोमेटिक देखो इसमें अपने आप ही x की वैल्यू फोर्टी आ रही है, फोर्टी के बिल्कुल जस्ट सामने पॉइंट आ रहा है। देख लो ये सॉल्यूशन निकला x इक्वल टू फोर्टी और यहाँ भी फोर्टी के सामने और ट्वेंटी बिल्कुल ट्वेंटी के सामने। अगर तुम्हारा स्केल सही है तो तुम्हें जरूरत नहीं पड़ती इस तरह से सोल्व करने की, अपने आप सॉल्यूशन ही निकल के आता है ये, अगर तुम काउंट कर सकते हो तो। तो ये पॉइंट आ गया हमारा निकल के x इक्वल टू फोर्टी। इसके नाम रख लो, इसे पी कह दो, ये क्यू कह दो, ये आर कह दो, ये एस कह दो, ये पॉइंट हमने इनके नाम रख लिए। तो पी पॉइंट निकल के आ गया ये हमारा x equal to forty, y equal to twenty. अब आ जाओ क्यू पॉइंट पे, ठीक है। अब क्यू पॉइंट कौन कौन सा है, एक तो लाइन ये है x plus two y equal to one twenty, ठीक है, x plus two y equal to one twenty और x minus two y equal to zero. इन्हें जोड़ो, जोड़ने पर टू वाई से two y cancel, two x equal to one twenty, x equal to sixty आ गया, और एक्स इक्वल टू सिक्सटी इसमें रख लोगे तो वाई इक्वल टू थर्टी आ जाएगा। तो एक्स इक्वल टू सिक्सटी देखो बिल्कुल सामने एक्स इक्वल टू सिक्सटी के सामने आ रहा है, ये आ रहा ना पॉइंट, और इसके थर्टी, ये थोड़ा सा हमारे क्योंकि लाइन हाथ से खींची गई है ना तो इसलिए ये सही नहीं आ रहा, नहीं तो ये भी बिल्कुल थर्टी ही आएगा निकल के। अगर हम ग्राफ पेपर पे खींच रहे हो ऑटोमेटिक अपने आप ही ये पॉइंट निकल जाते हैं। तो ये हमारा पॉइंट है क्यू, ठीक है, ये पॉइंट था हमारा पी, ये पॉइंट है हमारा क्यू। अब हम इसमें कॉर्नर पॉइंट है ये हमारे, इन पे वैल्यू निकालेंगे तो <clears throat> ये टेबल बनाएंगे हम, ठीक है, ये पॉइंट रखेंगे, कॉर्नर पॉइंट्स, ये हैं हमारे कॉर्नर पॉइंट्स, कोणीय बिंदु, हिंदी में लिखेंगे कोणीय बिंदु। तो कॉर्नर पॉइंट्स हमारे पी क्यू सारे लिखो, ये पी क्यू आर और एस, और यहाँ पे जेड, जेड की वैल्यू ये है ऊपर लिखी हुई है ना, five x plus ten y. अब इसे लिखो, रखो पी पॉइंट, पी पॉइंट ये है हमारा, इसमें रखो y x equal to forty तो दो सौ हो गया, और वाई इक्वल टू ट्वेंटी ये भी दो सौ हो गया, फोर हंड्रेड आ गया, पी की वैल्यू आ गई फोर हंड्रेड। चलो क्यू, क्यू पॉइंट ये है हमारा, एक्स की वैल्यू सिक्सटी है, वाई की वैल्यू थर्टी है, एक्स की वैल्यू सिक्सटी पर रखो इसे तीन सौ और थर्टी पे वो भी तीन सौ, तो क्यू आ गया सिक्स हंड्रेड, ठीक है। आर, आर पॉइंट कहाँ था हमारा, ये रहा, आर में एक्स की वैल्यू कितनी है वन ट्वेंटी और वाई की वैल्यू कितनी है जीरो, तो रखो एक्स की वैल्यू वन ट्वेंटी रखो यहाँ पे, कितना जाएगा छः सौ, चलो आगे चलो, एस, एस पॉइंट ये रहा यहाँ, एस में एक्स की वैल्यू कितनी है 60, तो रखो एक्स की वैल्यू 60, वाई की वैल्यू 0 है, तो ये कितना आ गया 300। अब ये हमसे दो क्वेश्चन पूछ रखे हैं इसने, मिनिमम जेड और मैक्सिमम जेड। तो मिनिमम यहाँ किस पॉइंट पे है, ये रहा एस पॉइंट पे मिनिमम आता है निकल के, और इसका सॉल्यूशन क्या है ये बता देंगे हम। एस पॉइंट कितना था हमारा 60 0, और मैक्सिमम किस पॉइंट पर आ रहा है निकल के, क्यू पे और आर पे, ठीक है ना, क्यू और आर दो पॉइंट पे हमारा मैक्सिमम आ रहा है निकल के। इसका जो सॉल्यूशन है वो बता देंगे हम, बस ये हमें निकालना होगा, ठीक है।